नमस्कार आप देख रहे हैं YIS News मुरादाबाद पहुँचे मंत्री धर्मपाल सिंग बोले जनता को बर्गला कर भ्रम पैदा कर रहा विपक्ष मुरादाबाद में शनिवार को दिल्ली रोड स्थित सरकेट हाउस पहुचे मंत्री धर्मपाल सिंग पशुपालन एवं दुगधा विकास क्याबिनेट मंत्री जहां भारती अजनता पार्टी के कार्यकरताओं एवं पदाधिकारियों ने उनका जोरदार स्वागत किया इसके बाद मंत्री धर्मपाल सिंग ने सरकेट हाउस में प्रेस वारताकर मीडिया को संबोधित किया उन्होंने केंद सरकार द्वारा जारी किये गए बजट पर बोलते हुए कहा कि प्रधान मंत्री ने किसान सम्मान मिधी देने का काम किया है साथ हजार करोल किसान सम्मान मिधी के लिए आवंटित किया गया है इसके अलावा क्यांसर की दवाया सस्ती कर दी गई है और मंद्रेगा की धनराशी बढ़ा दी गई है वही मंत्री धर्मपाल सिंग ने विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा कि विपक्ष का काम है जनता से जुड़े हुए मुद्दे उठाना लेकिन वह बहुश्कार करने का काम कर रहे हैं विपक्ष जनता को बरगला कर घ्रम पैदा कर रहा है इसके अलावा विपक्ष द्वारा अगनीवीर योजना का विरोध करने को लेकर मंत्री धर्मपाज सिंग ने कहा कि विपक्ष अगनीवीर योजना को बार बार गलत ठहरा रहा है और अफवा फैला रहा है कि देश में मने प्रधान मंतरी जी ने बजट प्रिस्तुत किया है देश की जंता के लिए और मने प्रधान मंतरी जी ने पहले ही कहा था कि हम किसानों की आए दोगनी करेंगे किसानों की आए दोगनी माने हमारा देश किसी प्रधान देश है जब खेती अच्छी होती है तो देश की अठ्विवस्ता अच्छी होती है खेती प्रवावित होती है तो अठ्विवस्ता प्रवावित होती है जीडीपी नापने का पहमाना खेती ही है इसलिए खेती और दूपालन में 200 गाएं की स्कीम है चार करोड किये इसमें दो करोड़ रुपए का नुदान है किसी के साथ साथ देश में दुनिया में पहला ऐसा भारत देश है जिसमें प्रदान मंतरी जी ने किसान सम्मान निदी देने का काम किया है इस बार साथ हजार करोर किसान सम्मान निदी को आवंडित किया गया है कैंसर की दवाया स्वश्ति कर दी गई ये मनरेगा की धनरासी बढ़ाकर 86,000 करोड कर दिया गया है गरीबों को इलाज स्वास्त की चिंता किये स्वास्त सब का वेतर हो कोई भी दवा के अवाओं में उसकी म्रत्व ना हो पावे तो 7,300 करोड रुपे का बजट इस आश्मान भारत योजना में आवंटित किया गया है इसलिए प्रदान मंत्री जी ने भारत सरकार ने जो बजट देश की जनता के लिए प्रसुत किया है तो किसानों के लिए गरीबों मलजूरों उद्धमी ब्यापारी करमचारी सब के लिए लाबदाएक है एक समावी इसी बजट है जिसकी प्रसुता पूरे देश में हो रही ह है कि बहुत आगे है 27 अजित को यह कोई आजबे लाइर प्रदान कि अभिवक्ष के अब से जड़े मुड्य उठाना वो बहतर ही है कर रहा है तैसे पर पेंग्स और चौकंवेर योजना का विरोधा निश्यदूरूफ है और वास्तम में आज आपको बताना चाहता हूं देश में इंडी गठवंदन ने जो भ्रहम पैदा किया कोई भी आतंगवादी की हिम्मत नहीं थी हमला करने की कास्मीर में जो हमले हो रहे हैं वह इंडी गठवंदन के कांड से बहुत बड़ी इस्ति आतंगवादियों का जो मनोवल बढ़ा है तो वह यह किसका यहीं कान है कि आज अंतर्राष्टी सागते वह नहीं चाहती थी कि मानिय प्रणान मंत्री मैरिद मोदी जी प्रणान मंत्री बने जिनका प्रयोग बिपक्षने करने का काम किया है जितिया का वरिया है कि कावडिये उफद्रवी हैं जगा जगे सोचल मीडिया पर वायरल है उफद्रवी कावडिये को बतानी कोशिद की जा दिया बहुत बड़ा इस तंक्षन लगा हुआ है इस तरह देखते हैं कि देश में हमारी अर्थ विवस्ता में वही राजा राजसंत्र में भी वही कल्यान है और यह जो कावड यात्रा है कुछ देश के कल्यान का रियत्रा है मां गंगा को अपने कंदे पर रख कर से गंगा भक्त लाते हैं तो इसके लिए जो लोग कह रहे हैं उनकी भतफना होनी चाहिए